तो hello friends, welcome back to my channel. और फ्रेंड, आज के वीडियो सीरीज़ के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं font and base font in HTML, किस तरीके से हम अपने font को चेंज करते हैं HTML में, क्या उसका प्रोसेस होता है। इससे प्रोसेस लेक्चर में हम लोगों ने बहुत सारे टॉपिक को कवर अप किए हैं, तो आप उन वीडियोस को देख लीजिएगा ताकि जो पुराना कंसेप्ट है आपका, अगर वो कंसेप्ट क्लियर रहेगा तो ये चीज़ें सीखने में और भी ज़्यादा इंटरेस्ट आपका जगेगा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि font टैग आपका किस लिए यूज़ होता है। तो यहाँ पे font टैग दिया गया है, इसमें कह रहा है कि it is use to add style, size, colour to the specific text, यानी इसका हम यूज़ करते हैं ऐड करने के लिए स्टाइल को, साइज को, कलर को किसी भी स्पेसिफिक टेक्स्ट के लिए। यानी किसी टेक्स्ट को हमने लिखा, अगर हम उसके कलर को, साइज को या फिर उसके बैकग्राउंड को चेंज करना चाहें तो उसको ईजिली कर सकते हैं। अगला आपका है बेस font टैग। तो इसमें कह रहा है कि it is use to set all the of your text in the web page to the same size, face and colour. यानी जो बेस font है वो क्या करता है, वो हमारी मदद करता है कि जो भी हम अपने Web page के अंदर अगर हम ऑल ओवर टेक्स्ट को एक ही सेम साइज और सेम font देना चाहते हैं, सेम कलर देना चाहते हैं, तो हम बेस font के मदद से दे सकते हैं। ओके, उसके बाद कह रहा है कि there are the three attribute to change the size, colour, face to font. यानी तीन एट्रीब्यूट्स होते हैं, जिसमें पहला आपका आता है font साइज। इसमें पहला पॉइंट कह रहा है कि it sets the size of your website, यानी ये क्या करता है, साइज को सेट करने में मदद करता है हमारे वेबसाइट के लिए। एंड सेकंड कह रहा है कि रेंज वन, वन यानी स्मॉलेस्ट टू सेवन लार्जेस्ट, यानी one is smallest and seven is largest, यानी स्मॉल uh, आपका वन रहेगा और जो आपका लार्जेस्ट रहेगा वो सेवन रहेगा। और default size of font is three, यानी जो डिफ़ॉल्ट साइज रहेगा वो क्या रहेगा आपका थ्री रहेगा। जैसे font साइज सिक्स की हम बात करें तो हेलो आएगा आपका और font आपका ओपन होगा तो क्लोज भी होगा। उसके बाद आपका है font कलर। तो इसमें कह रहा है कि it set the colour of your font, यानी ये आपके font को कलर देने की कोशिश करता है। और इसमें क्या है, we can set the colour using the three method, यानी हम तीन मेथड से अपने font को चेंज कर सकते हैं उसके कलर को। पहला आपका आता है यूजिंग द कलर नेम, जैसे रेड, ब्लू, ग्रीन, येलो जो भी हम ऐड करना चाहते हैं। सेकंड आपका आता है यूजिंग आर जी बी, यानी रेड, ब्लू एंड ग्रीन, यानी इस font को यूज़ करके हम उसको चेंज कर सकते हैं, यानी उसमें कुछ वैल्यूज़ आपके दिए रहेंगे, उन वैल्यूज़ को हम उसमें रखते हैं। उसके बाद यूजिंग द हेक्साडेसिमल वैल्यू या फिर हैश वाला जो टर्म होता है उसके वैल्यू के मदद से भी हम उसके font के कलर को चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे एग्जांपल आपके सामने दिया हुआ है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। अगला आपका है font फेस। तो इसमें कह रहा है कि it is use to set the different font face using any font you have installed, यानी किसी भी font को अगर आप चेंज करना चाहते हैं आप चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे उसका एग्जांपल दिया हुआ है। तो यहाँ तक आई होप पूरा प्रोसीजर आपको समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो पसंद आया लाइक ज़रूर कीजिएगा। जल्दी मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।